लेकिन हमें पता नहीं था कि वो मज़े हमें एक दिन ऐसी सज़ा दिलाएंगे।
कोणता प्रश्न विचार करणार आहे इसका भी रिस्पॉन्स नहीं मिलना नहीं मिलना।
Welcome guys, स्वागत है आप सभी का आज के इस नए वीडियो में। आज का ये वीडियो बहुत ज़्यादा कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। भले ही इस वीडियो को लाइक मत करो, पर इस वीडियो को उस बंदे तक शेयर करना, हर उस बंदे तक जिसके पास क्लासिक थ्री फिफ्टी reborn है, चाहे दो हज़ार बाईस का मॉडल हो या चाहे दो हज़ार तेईस का मॉडल हो, भाई उस बंदे तक ये वीडियो पहुंच जानी चाहिए, क्योंकि कि वो बंदा बच सके जो गलती मैंने करी है और जो गलती अपने कुछ भाइयों ने भी करी है। तो वो गलती है गाड़ी का एग्जॉस्ट चेंज करना। मुझे पता है गाइस, ये जो ये जो टाइटल है, ये जो आज का मुद्दा है लॉन्ग पंजाब का या फिर वो, वो शॉर्ट पंजाब क्यों ना हो, तो गाइस इसी एक मुद्दे की वजह से मेरे चैनल को रीच मिली है, मेरा चैनल आगे बढ़ा है, ठीक है। मैंने मेरे लॉन्ग पंजाब इंस्टॉलेशन का वीडियो बनाया था जिसपे कि लगभग दो लाख व्यूज़ आए थे। फिर लॉन्ग पंजाब हटाने का वीडियो बनाया था, उस पर भी लगभग दो लाख व्यूज़ आए थे। तो ये लॉन्ग पंजाब मेरे लिए तो बहुत कुछ लेकर आया है, लेकिन असल में मेरी गाड़ी के लिए मेरी गाड़ी के लिए वो उतनी प्रॉब्लम्स भी लेके ही आया है। तो पहली बात तो गाइज, कुछ भी हो, अभी मैं खुद अभी मैं एक Reborn ओनर हूँ, लेकिन मैं अपने जितने भी Reborn ओनर्स है उनको ये बात बुरी नहीं लगनी चाहिए, लगी भी तो मैं माफ़ी चाहूँगा। लेकिन भाइयों अपनी ये जो Reborn है इसमें है जे वन सीरीज़ के इंजन, तो गाइज़ ये वाले इंजन उतने तगड़े नहीं है, सॉरी मैं कहना चाहूँगा, लेकिन ये बात सच है, ये इंजन्स उतने तगड़े नहीं है। क्योंकि ये इंजन्स तगड़े क्यों नहीं है, इन इंजन्स में और इस गाड़ी में सबसे इतने सेंसर डाल दिए गए आरी की तरफ से कि पुरानी जो क्लासिक थ्री फिफ्टी थी, स्टैंडर्ड थी, उनमें ये सेंसर कुछ नहीं होते थे। उनमें चाहे कितना भी लाउड एग्जॉस्ट लगाओ और भगाओ, कुछ नहीं होता था उन गाड़ियों को। लेकिन इन गाड़ियों को भाई लॉन्ग पंजाब लगाओगे या शॉर्ट पंजाब लगाओगे या इनका कैटालिटिक कन्वर्टर हटा दोगे तो गाड़ियाँ ख़राब होंगी ही। तो गाइस बात शुरू होती है लगभग छः महीने पहले। छः महीने पहले मैं अपनी गाड़ी को एकदम मज़े से स्टॉक साइलेंसर के साथ चलाता था। तब मुझे कुछ इंटरेस्ट नहीं था इसमें कोई बड़े साउंड का साइलेंसर लगाने की, बड़े साउंड के एग्जॉस्ट लगाने की। पर हर इंसान की ज़िंदगी में एक कमीना दोस्त रहता है, वैसे ही मेरी ज़िंदगी में एक कमीना दोस्त है, उसका नाम तेजस है। उसका फ़ोटो भी मैं अभी वीडियो में डाल दूँगा। तो उस इंसान ने, मैं मतलब मेरे गांव से, मेरे गांव के बगल वाले शहर में रहता था, ठीक है, वहाँ पे मेरा एजुकेशन का काम चल रहा था। तो वो बंदा, तो तेजस के पास बाइक नहीं थी तब, तो तेजस गवर्नमेंट की बस से आया, पाँच घंटे ट्रैवल करके मेरे पास, अपने पैसों से उसने मेरी गाड़ी में long Punjab full system exhaust डलवाया और मुझे मोटिवेट भी किया कि भाई तू ऐसी गाड़ी मत चला, मैं तुझे मेरे मेरी तरफ से एग्जॉस्ट डाल के देता हूँ। तो गाइस तब मेरी आंखों में पानी आ गया था, वो खुशी अलग ही थी। लेकिन मुझे ये नहीं पता था कि उस खुशी के कारण मेरे इतने पैसे जाने वाले हैं। क्योंकि गाइस तो गाइस छः महीने पहले ना मुझे ना तेजस को, हम दोनों को पता नहीं था कि कि Reborn में कस्टमाइज एग्जॉस्ट लगाने से क्या प्रॉब्लम आती है, क्योंकि तब के टाइम में Reborn नई नई लॉन्च हुई थी एक साल पहले। तो ऐसे जब जब इनका नया नया टाइम था तब इसके बारे में किसी ने वीडियो नहीं डाला था कि एग्जॉस्ट इंस्टॉलेशन से ऐसा होता है या वैसा होता है, किसी एक बंदे ने वीडियो नहीं डाला था, तो ऑब्वियसली पता भी नहीं था। तो गाइस जैसे ही हमने एग्जॉस्ट डाला था तो हमने बहुत मज़े के साथ गाड़ी को लगभग दो महीने तक बहुत अच्छे से चलाया था, बहुत भगाया था, बहुत साउंड के मज़े लिए थे। हम लोग तो ऐसा समझ रहे थे कि जैसे कि हमारे पास कोई सस्ती जेड एक्स टेन आ रही है, क्योंकि भाई Reborn में अगर तुम लोग full system long bottle exhaust डालोगे स्ट्रेट पाइप के साथ तो भाई ये गाड़ी चीखने वाली है। ये गाड़ी ऐसी चीखें निकालती है, ऐसी चीखें निकालती है कि भाई इसके सामने जेड एक्स टेन are भी शर्मा जाए। भाई टनल में से अगर तुम इसे फुल सिस्टम के साथ लेके जाओगे ना, फुल थ्रोटल के साथ, भाई साहब क्या आवाज़ आएंगी। क्योंकि bullet में या स्टैंडर्ड में अगर आप लोग long punjab डालोगे तो उसमें डुक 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 साउंड आता है, लेकिन इसमें पूरी चीखती है बाइक। मैं अभी ये वीडियो को रोक के इसमें एक क्लिप डाल देता हूँ ताकि आपको समझ सके साउंड कैसा आता है। तो I hope सबने साउंड सुन लिया होगा और सबके कान फट गए होंगे। तो गाइस साउंड कैसा था वो भी मुझे कमेंट में कमेंट में बताना। और साथ ही साथ तो चलिए अब बात करते हैं इसके विरोध में, अभी बहुत हो गया समर्थन की बातें। तो गाइस जब हमें पता नहीं था लॉन्ग बॉटल के बारे में, हमने लॉन्ग बॉटल इसमें लगाया, फुल सिस्टम लगाया, बहुत मज़े किए, बहुत थ्रोटल दिया, एकदम मज़े से, मतलब क्या बताऊँ इतने मज़े आते थे, लेकिन हमें पता नहीं था कि वो मज़े हमें एक दिन ऐसी सज़ा दिलाएंगे। तो गाइज़ हुआ क्या था, अभी मैं जल्दी से मुद्दे पे आता हूँ क्योंकि मैं मेरा वॉच टाइम बढ़ा रहा हूँ। तो गाइज़ हुआ क्या था, गाड़ी में फुल सिस्टम एग्जॉस्ट लगाने के तकरीबन छः महीने बाद अचानक एक दिन मैं गाड़ी चला रहा था बड़े मज़े से, गाड़ी ने पिकअप ड्रॉप कर दिया। मतलब गाड़ी ने रेस दिया, जब मैं एक्सलेट कर रहा था फिर वो जान छोड़ रही थी। मुझे लगा ये क्या हो गया, फिर मुझे पूरा का पूरा शक आया लॉन्ग बॉटल पे कि भाई इंजन ने काम निकाल लिया, Engine damage hogaya मेरा। तो मुझे उस टाइम पे समझाने में क्या करूँ, तो मैं गाड़ी को लेके गया सर्विस सेंटर में। ऐसे भी उसकी सर्विसिंग भी आ ही चुकी थी पंद्रह हज़ार किलोमीटर पर की। तो सर्विस सेंटर पे मैं जैसे ही लेके गया तो उन्होंने इंजन खोला, उन्होंने क्लच प्लेट निकाली बाहर, तो उन्होंने कहा कि भाई तेरा क्लच प्लेट पूरा जल चुके हैं और साथ ही साथ क्लच प्लेट्स के अंदर का जो पूरा अंदर का जो एक बड़ा पार्ट रहता है वो भी जलने को आया था। वो बात सुन के मैं ज़्यादा शौक तो नहीं हुआ था क्योंकि मुझे पता था एक न एक दिन मेरे साथ ऐसे होने वाला है, क्योंकि अगर मैंने मज़े लिए तो मुझे भोगना भी पड़ेगा। तो मैंने उन्हें सब पूरी कहानी बता दी कि इसमें मैंने ऐसा ऐसा एग्जॉस्ट डाला था, ऐसा ऐसा किया था, मैंने ऐसी ऐसी गाड़ी चलाई है, मैंने बुम बुम किया है, मैंने जेड एक्स एन आर के मज़े लिए हैं। तो उन्होंने पहले तो मुझे कहा बेटा तूने बहुत बड़ी गलती कर दी।
तो मैंने कहा कि मुझे बताइए ऐसा क्यों होता है कि पहले वाले जो bullet ओनर्स थे वो तो इतने मज़े से लॉन्ग बोतल लगा के घूमते हैं, तो हम ही ने क्या गुनाह किया है, हम ही Reborn ओनर्स ने क्या ऐसा पाप किया है। तो उन्होंने कहा कि तुम्हारी जो Reborn है उसमें है बहुत सारे सेंसर, और अगर आप लोग कस्टमाइज एग्जॉस्ट लगाते हो तो वो क्या करता है, आपकी गाड़ी में के जितने भी सेंसर्स हैं उनको ख़राब करने का काम वही करता है। और Reborn के इंजन्स बने ही नहीं है बाहर के एग्जॉस्ट की प्रेशर झेलने के लिए, तो वो आपकी एक तो क्लच प्लेट्स भी ख़राब करता है। क्लच प्लेट क्यों ख़राब करता है? क्योंकि एग्जॉस्ट जब रहता है, जब साउंड निकलती है तो इंसान ज़्यादा थ्रोटल देता है, चाहे वो कोई सा भी इंसान हो वो थ्रोटल देता ही है मज़े के लिए। और जैसे ही वो ज़्यादा ज़्यादा थ्रोटल देता रहता है उससे क्लच प्लेट जलती रहती है, अगर बेवजह का अगर आपने थ्रोटल दिया तो। तो ये तो हो गई गाइज क्लच प्लेट की बात। लेकिन क्लच प्लेट के अंदर एक बड़ा सा पार्ट रहता है, उसका बहुत टेक्निकल सा बड़ा सा नेम है, डिफिकल्ट सा मुझे आता नहीं। तो वो पार्ट बहुत महंगा, वो पार्ट तकरीबन बारह हज़ार रुपये का है। तो वो पार्ट भी ख़राब होने ही वाला था मेरा, लेकिन मैं मतलब बाल बाल बच गया। अगर मैं इसे और एक महीना या और दो महीना वैसे ही चलाता हूँ तो गाइज़ वो पार्ट भी मेरा ख़राब होना ही था। और साथ ही साथ गाइज़ मेरा जो पेट्रोल का सेंसर है वो भी ख़राब हो चुका है। अब मुझे पता नहीं वो ऐसे हो गया है या वो एग्जॉस्ट की वजह से हुआ है, लेकिन वो भी ख़राब हो चुका है। और मेरी क्लच प्लेट का तो वो पार्ट बच गया, लेकिन क्लच प्लेट तो पूरी गई। साथ ही साथ मैंने जब आरी के सर्विस सेंटर वालों को बताया कि मैंने तकरीबन छः महीनों से लॉन्ग बोतल लगा के रखा था, तो मैंने उनसे पूछा कि क्या मेरा इंजन ख़राब हुआ है? तो उन्होंने कहा तुम्हारा इंजन ख़राब होना स्टार्ट हो चुका है, लेकिन अब तक हुआ नहीं है। लेकिन अगर तुमने ये एग्जॉस्ट अगले छः महीने और लगा के रखा होता तो पूरा का पूरा इंजन का काम निकलता। तो गाइज़ मुझे एक तरीके से अच्छा भी लग रहा है कि मैंने सिर्फ छः महीने में मेरा पूरा मज़ा लेके मैंने मेरा एग्जॉस्ट निकाल दिया। एक्चुअली एग्जॉस्ट तो मेरा चौथे महीने से ही निकलने का प्लानिंग चल रहा था, लेकिन गाइज़ क्या करें, अभी मज़ा बहुत आ रहा था इसलिए निकाला नहीं था। तो गाइज़ मेरे इंजन की ख़राब होने की स्टार्टिंग हो ही चुकी थी लगभग। और आरी का ही नहीं, जो आरी को मैन्युफैक्चर करते हैं, मैन्युफैक्चरिंग वालों का भी यही कहना है कि भाई एग्जॉस्ट मत लगाना इसमें। और बात एग्जॉस्ट तक तो ठीक थी, लेकिन मैंने क्या किया था, अभी आप लोग अगर इस चैनल के पुराने सब्सक्राइबर होंगे, एक मिनट मैं हेलमेट निकाल लेता हूँ, तो आपको पता होगा। तो गाइज़ मैंने क्या करा था, मैंने मेरा जो कैटालिटिक कन्वर्टर था वो भी हटाया था और इसकी जगह पे स्ट्रेट पाइप लगाया था। और यहाँ पे तो अपना लॉन्ग बॉटल था भाई साहब, पूरा फुल सिस्टम था वो। तो उसके कारण भाई इंजन के तो भाई एल लगने वाले ही थे। तो मैं यही कहना चाहूँगा इस वीडियो के इस वीडियो के थ्रू कि गाइज़ मेरा मोटा खर्चा होने से बचा है, थोड़े से थोड़े से ही बचा है। और लगभग मेरे क्लच प्लेट्स को और मेरे क्लच प्लेट्स को कितना खर्चा आया था, क्लच प्लेट्स और मेरी पंद्रह हज़ार किलोमीटर के पर की सर्विसिंग, इन दोनों को मिला के मुझे पाँच हज़ार का खर्चा आया था उस दिन। तो गाइज़ यही कहना चाहूँगा कि मेरा तो इंजन अभी डैमेज होना स्टार्ट हुआ है, लेकिन आप सब अपनी गाड़ियों का इंजन बचा सकते हो। बस एक कदम उठाना है कि अपनी गाड़ी में का शॉर्ट पंजाब या long punjab निकाल के फेंक दो। साथ ही साथ कैटालिटिक कन्वर्टर हटाया हो तो वहाँ पे कैटालिटिक कन्वर्टर ही लगाओ। और अगर नहीं तुम्हें रहा जाता एग्जॉस्ट के बिना तो फिर इंदौरी लगा दो कैटलिटिक कन्वर्टर के साथ और गाड़ी को एक डिसेंट तरीके से चलाओ, उसके अलावा कोई ऑप्शन ही नहीं है। बाकी गाड़ी अच्छी है, लेकिन बस उसके उस सेंसर से और उसके इस एग्जॉस्ट ना लगाने के रीज़न से मुझे थोड़ा सा इसके लिए हेट आ रहा है, बाकी कुछ नहीं है। बाकी बहुत अच्छी गाड़ी है। तो गाइज़ यही एक रीज़न था और ये वीडियो मैं बनाने नहीं वाला था, लेकिन मैंने इंस्टा पे अपना एक पेज है the mega three fifty नाम से, तो जब इसकी क्लच प्लेट चेंज कर रहे थे तो वो वाला सीन मैंने रिकॉर्ड करके रील डाल दी थी। तो उस रील पे एक दिन में छः लाख व्यूज़ आ गए थे और सारे भाई कमेंट कर रहे थे कि भाई क्या हुआ है, तो मैं उतने बंदों का रिप्लाई तो नहीं दे सकता था और उन्होंने कहा भी कि इसका फुल वीडियो बनाओ, इसके बारे में और बताओ। और मैंने यूट्यूब पे भी शॉर्ट वीडियो डाला था तो उधर भी कमेंट्स आ गए थे कि भाई इस पर फुल वीडियो बनाओ। और एक्चुअल में गाइज मैंने लॉन्ग पंजाब का बहुत सहारा लिया है मेरे चैनल को ग्रो करने के लिए, लेकिन अब बस। तो ये लॉन्ग पंजाब के रिलेटेड इस चैनल पे का आखिरी वीडियो होने वाला है और मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि भाई निकाल दो एग्जॉस्ट अगर लगाए होंगे तो गाड़ी को, और आपके उस फ्रेंड को ये वीडियो शेयर करो जिसके पास Reborn है और उसने भी एग्जॉस्ट लगाया है, तो शेयर करो। और मैं ये मैसेज उसको दे रहा हूँ कि अभी जस्ट तुम लोग ने जस्ट ये शेयर करा होगा तो उस बंदे को कि भाई जिस बंदे ने ये वीडियो तुझे शेयर करा है उसका यही कहना है, और इस ये वीडियो में जो मैं कह रहा हूँ मेरा भी यही कहना है कि भाई तू तेरा एग्जॉस्ट निकाल ले, तू तेरे घमंड से बाहर आ। तो गाइज़ यही एक मैसेज मैं देना चाहता था और थंबनेल को देख के बुरा मत मानना, क्योंकि गाइज़ यही स्ट्रेटजीज रहती है वीडियो वायरल कराने की। और साथ ही साथ मेरा हाथ बहुत दर्द कर रहा है, मैंने फ़ोन एक हाथ से पकड़ रखा है। तो गाइस वीडियो में एंड तक बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। और इस वीडियो को लाइक करो, क्योंकि आप लोग इसको लाइक करोगे तो इसकी रीच अपने आप ज़्यादा बढ़ जाएंगी और ये ज़्यादा लोगों तक पहुंच पाएगा। इसको शेयर भी करो अपने हर उस बंदे को, अपने हर उस दोस्त को जिसके पास Reborn है। तो इतना ही कहना चाहता था। और भी कुछ क्वेरीज रही, कुछ क्वेश्चंस रहे Reborn के रिलेटेड तो मेरे को कमेंट में पूछो। और इसका माइलेज टेस्ट और इसके बाकी कुछ वीडियोस जो भी डिटेल चाहिए सब वीडियोस मैंने मेरे चैनल पे डाल रखे हैं, तो एक बार चैनल को विजिट करो। चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना।
तो गाइस अभी मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ, जैसे कि बहुत सारे बंदों ने सुनी भी होंगी, लेकिन उनके लिए जिन्होंने नहीं सुनी है, अपनी क्लासिक थ्री फिफ्टी reborn का एग्जॉस्ट नोट जो कि स्टॉक एग्जॉस्ट है।